बच्चों गुड मॉर्निंग। आज हम लोग हिंदी में फिर से आ की मात्रा को समझेंगे। इससे पहले पढ़ाए हुए हैं आ की मात्रा, ठीक है? आज भी सीखेंगे। देखो, यहाँ कुछ ऐसे अक्षर लिखते हैं, ठीक है ना? तो इसी के आधार पर तुम करना, ठीक है ना? जैसे लिखा हुआ है चा, च, ठीक है ना? और उसमें का जोड़ दिए? बोलो, आ की मात्रा जोड़ दिए। का हो गया? बोलो, चा, ठीक है? उसी तरह कोई अक्षर बोलो, कोई भी, ठीक है ना? ठीक है, मान लिए ट, ठीक है ना? ट में हम लोग क्या किए? आ की मात्रा को उसमें ऐड कर दिए, ठीक है ना? तो बराबर क्या हो गया? बोलो ट, और ट में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? टा, ठीक है ना? उसी तरह बोलो, इसमें पहला क्या बोले थे? च, और च में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? च, और च में आ की मात्रा लग गया तो चा, ठीक है ना? उसी तरह बोलो ट, ठीक है ना? उसमें आ की मात्रा हम जोड़ दिए तो क्या हो गया? टा, ठीक है ना? उसी तरह बोलो और कोई बोलो ह, ठीक है। यहाँ क्या लिखे? ह, ठीक है। ह, ह में हम लोग क्या जोड़ दिए बोलो? क्या ऐड किए? आ की मात्रा, ये जो आई की मात्रा है ना, यहाँ हम लोग ऐड कर दिए, ठीक है। तो क्या हो गया? बोलो ह, ह में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? हा, ठीक है ना? उसी तरह दूसरा कोई बोलो, ठीक है, द, ठीक है, द, द में हम लोग क्या किए? आ की मात्रा जोड़ दिए तो क्या हो गया? द, आ द में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? दा। क्या हुआ? द, आ द में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? दा, ठीक है ना? इसी तरह इसको दो बार पढ़ना अच्छा से। देखो, और दूसरा कोई बोलो, फ, ठीक है, वेरी गुड। तो यहाँ ये है फ, ठीक है ना? अब फ में हम लोग क्या किए? आ की मात्रा जोड़ दिए तो क्या हो गया इसमें? फ, आप फ में आ की मात्रा लगा दिए, जोड़ दिए तो क्या हो गया? फा। बोलो, फ ठीक है ना? उसमें क्या चीज़ जोड़ दिए? आ की मात्रा हम जोड़ दिए तो क्या हो गया? फा। क्या हो गया? फा। ठीक है ना? दूसरा कोई बोलो, ल। ठीक है वेरी गुड बोलो, ये क्या है? ल। ल में हम लोग आ की मात्रा लगा दिए, ये जोड़ दिए तो क्या हो गया बोलो? ल ल में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? ला। फिर से बोलो, ल, और उसमें आ की मात्रा जोड़ दिए तो क्या हो गया? ला। क्या हो गया? ला। उसी तरह बोलते जाना है, ठीक है? यहाँ लिखते हैं हम, बोलो। हम्म ग। ठीक है वेरी गुड यहाँ हम लिख लिए ग। ठीक है? और ग में आ की मात्रा लगा दिए, जोड़ दिए तो बोलो ग। ग में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? गा। ठीक है? बोलो ग, और ग में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? गा। ग ग में आ की मात्रा जोड़ दिए तो क्या हो गया? बोलो गा। उसी तरह बोलो हम्म ड। ठीक है। यहाँ हम लिख दिए ड। ठीक है? और ड में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? बोलो ड। और ड में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? डा। ठीक है ना? ड और उसमें आ की मात्रा जो दिए तो क्या हो गया? डा। इसी तरह जोड़कर और भी शब्द बना सकते हो। ठीक है? बोलो और बोलो, एक और बोलो। स। ठीक है, दंती स। वेरी गुड ठीक है, यहाँ दंती स लिख दिए। ठीक है, उसमें क्या जोड़ दिए? आ की मात्रा हम जोड़ दिए। ठीक है तो क्या हो गया? बोलो। दंती स और उसमें आ की मात्रा जोड़ दिए तो क्या हो गया? सा। स और प्लस उसमें आ की मात्रा जोड़ दिए तो क्या हो गया? सा। ठीक है ना? उसी तरह यहाँ लो प। ठीक है, ये प और उसमें आ की मात्रा लगा दिए। ठीक है ना? जो दिए तो क्या हो गया? बोलो प, और प में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? बोलो पा। ये क्या है बोलो? प, और प में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? पा।
ठीक है, समझ गए बच्चे? इसी तरह करना, इसी तरह बार बार देखो, ये च प्लस प्लस चाहे उसमें बोलते हैं इसको जोड़, प्लस उसमें आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? चा, च और च में आ की मात्रा लगा दिए तो चा। उसी तरह बोलना ट ट में आ की मात्रा लगा दिए तो हो गया टा। ह ह में आ की मात्रा लगा दिए तो हो गया हा। द द में आ की मात्रा लगा दिए तो हो गया दा। ठीक है ना? उसी तरफ़ बोलो इसमें फ, और फ में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? फा। उसी तरह ये क्या है? ल। ल में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? ला। अक्षर पहचानना ज़रूर, ठीक ना? ये बोलो ग ग ग में आ की मात्रा लगा दिए तो हो गया गा। उसी तरह बोलो ड ड में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? डा। ये बोलो स, और स में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? सा। वेरी गुड। उसी तरह ये प, अब प में आ की मात्रा लगा दिए तो क्या हो गया? पा। समझ गए बच्चे? इसी तरह, ठीक है ना, तुम लोग इसको बनाना और इसको समझ के लिखना, ठीक है? समझ गए ना? ठीक है, ओके। अब इसी के आधार पर हम दिए हैं तो होमवर्क तुमको लिखने के लिए। देखो यहाँ लिखे है ना, देखो इसी तरह करना है। जैसे ट और ट में आ की मात्रा जो दिए तो हो गया, क्या जोड़ हो गया है? टा। तो इसी को एक पेज लिख कर तुम लाना, ठीक है ना? इसको एक पेज लिखना पूरा। ट में आ की मात्रा टा, ठ में आ की मात्रा ठा, ड में आ की मात्रा डा, ढ में आ की मात्रा ढा और अ में आ की मात्रा अड़ा, ठीक है ना? बोलो ट में आ की मात्रा टा, ठ में आ की मात्रा ठा, ड में आ की मात्रा डा, ढ में आ की मात्रा ढा और अ में आ की मात्रा अड़ा, ठीक है ना? इसी को एक पेज लिख के लाना है तुमको, ठीक है? एक पेज लिख लेना पूरा, और वो भी लिखना साफ साफ लिखना, ठीक है ना? लाइनिंग जो रहेगा उसी लाइनिंग पर लिखना, ठीक है ना? लाइनिंग पर लिखेगा साफ साफ सुंदर सुंदर होगा, ठीक है? उसको ठीक है, ओके।